जय श्री राम। बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube चैनल पर। मैं पंडित आशीष शर्मा। वर्ष 2022 के अंदर जो जुलाई 2022 का महीना है, ये सबसे ज़्यादा ऐतिहासिक रहने वाला है, क्योंकि इस महीने पांच ऐसे ग्रह मुख्य होंगे जो अपनी राशियों में भ्रमण करेंगे। मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र और शनि जैसे ग्रह इस महीने अपनी राशि के अंदर विचरण करेंगे। यानी ग्रह का अपनी स्वराशि में होना ग्रह के बल को बढ़ा देता है, जिस भाव में पड़ता है उस भाव के बल को बढ़ा देता है। उसका प्रभाव कैसा रहने वाला है धनु राशि वालों के लिए, आज के इस वीडियो में हम उसी पर चर्चा करेंगे कि चंद्र राशि पर आधारित यह वीडियो यानी धनु राशि वालों के लिए गोचरीय स्थिति कैसी है, ग्रहों का परिवर्तन कैसा है और उसका आपके जीवन में क्या प्रभाव पड़ेगा, उसके बारे में देंगे हम आपको विस्तृत जानकारी कि आपकी राशि से कौन से ग्रह कहाँ हैं, जीवन के सभी मुख्य पहलुओं पर उनका क्या प्रभाव पड़ेगा, कब आपके लिए अच्छा समय है, कब आपके लिए शुरू होगी कठिनाई, कौन सी तारीख से आपको प्रॉब्लम आ सकती है, कौन से तारीख से आपके जीवन में अच्छी स्थितियां होंगी, उसका हम विस्तार से यहाँ चर्चा करने वाले हैं। देखिए, आपकी राशि के जो मालिक हैं वो बृहस्पति हैं, जो कि स्वराशि के होकर यहाँ चल रहे हैं तेरह अप्रैल 2022 से। यानी ग्रह का अपनी राशि से चौथे घर में जाना, स्वराशि का होना, हंस योग के साथ होना मान सम्मान को बनाए रखता है, स्वास्थ्य को बनाए रखता है, भूमि जमीन जायदाद का सुख साधन ये आपको देगा, डिफिकल्टीज से निकाल कर लाएगा ये कॉम्बिनेशन, आपकी परेशानियों को सॉल्व करेगा, आपके झगड़े झंझटों को ख़त्म करेगा ये कॉम्बिनेशन, और आपके फंसे हुए धन पैतृक संपत्ति से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करेगा ये बृहस्पति। अब ये बृहस्पति यहाँ बहुत हद तक कम से कम तीस फीसदी तक शनि की भाषा भी बोलेंगे। ऐसा क्यों मैं कह रहा हूँ, आप देखिएगा कि इस महीने शनि वक्री होकर वापस अपनी राशि में आए हैं, कि शनि कुंभ राशि से निकले और बारह जुलाई को शनि का गोचर जो है वो मकर राशि में आया। धन का मालिक धन भाव में अच्छा होता है और जब वो वक्री होकर चले तो और मजबूत होता है। इसको कहते हैं सडन गेन के चांस बढ़ाता है ये ग्रह, कि इस ग्रह के अंदर वो क्षमता है कि ये अचानक से आपके धन में वृद्धि कर सकता है, अचानक से आपको कोई काम दिलाना, कोई कॉन्ट्रैक्ट दिलाना, किसी चीज़ के अंदर बेहतरी करना, इस शनि की बदौलत हम यहाँ कह सकते हैं। अब ये शनि चौथे भाव पर अपनी तीसरी दृष्टि भी दे रहे हैं कि यहाँ से बैठ के शनि की दृष्टि यहाँ, और बृहस्पति उस दौरान शनि के नक्षत्र में यानी उत्तराभाद्रपद नक्षत्र में ट्रांजिट कर रहे होंगे। यानी कहने को बृहस्पति स्वराशि है, लेकिन उस पे शनि की दृष्टि और बृहस्पति का शनि के नक्षत्र में होना इस बात को दर्शित होता है कि यहाँ धन के कारक और धन के स्वामी यानी शनि और बृहस्पति ने एक सुंदर गठजोड़ बनाया। और वो गठजोड़ कहाँ बना है?
फोर्थ हाउस में, यानी भूमि, जमीन, जायदाद, प्रॉपर्टी से संबंधित कार्यों के लिए यह समय अच्छा है। राजनीति के लिए अच्छा है, समाज से कुछ पद प्राप्ति के लिए अच्छा है, सामाजिक दायरे को बढ़ाने के लिए अच्छा है। आपका काम यदि इस प्रकार का है कि आप इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड काम कर रहे हैं, रोड मटेरियल का काम कर रहे हैं, ठेकेदार हैं, बिल्डिंग मटेरियल का कार्य करते हैं, प्रॉपर्टी डीलर हैं, बिल्डर हैं, इंटीरियर डेकोरेटर हैं, तो भैया आपके लिए तो ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। ये वो समय है जो आपको भूमि, जमीन, जायदाद, प्रॉपर्टी का लाभ देता है, चाहे पोजीशन दिला दे, प्लॉट ले लें, रजिस्ट्री करा लें, बैनामा करा लें, कुछ भी है, लेकिन शनि ने यहाँ इसका गठजोड़ बनाया। बृहस्पति लगातार बैठ के कर्म भाव पे दृष्टि, तो शनि लगातार बैठ के लाभ भाव पे दृष्टि देंगे। इसको कहते हैं धन और कर्म का एक अच्छा सुंदर संयोग। तो ना शनि आपके लिए बुरे, ना बृहस्पति आपके लिए बुरे। शनि भी यहाँ बृहस्पति से पूरा अच्छा तालमेल बनाकर चल रहे हैं। अब हम बात करते हैं कि राशि के मालिक पंचम की। पंचमेश पंचम में हो तो वो कहता कि मैं अपने घर से संबंधित फलों में वृद्धि करूंगा, चाहे वो शिक्षा हो, बुद्धि हो, संतान हो, संतान का सहयोग है, ऐसा कुछ भी यहाँ पंचम में बैठे हुए मंगल देंगे। लेकिन मंगल बुद्धि के भाव में, और बुद्धि कभी भी शातिर नहीं होनी चाहिए, बुद्धि कभी भी चतुर नहीं होनी चाहिए, बुद्धि के अंदर कुबुद्धि के विचार नहीं आने चाहिए। सौम्यता से जितनी बुद्धि काम करेगी उतने लंबे लेवल तक आप करेंगे काम। अब मंगल का मेष राशि में जाना ज़्यादा बेहतर क्यों नहीं है? क्योंकि पंचम भाव बुद्धि, वहाँ पर मंगल की चर राशि यानी स्वभाव में चलाए मानता, और अग्नि तत्व राशि है तो कभी भी जोश और साहस दे सकता है ऐसा ग्रह। और जब वो राहु के साथ हो तो इसको कहते हैं मंगल राहु का अंगारक योग। कि भैया मंगल राहु का अंगारक योग खास तौर पे 15 जुलाई से लेके 31 जुलाई के बीच ज़्यादा सावधान रहें कि आप अपनी गलती से अपना कोई नुकसान ना करें, क्योंकि ये फिफ्थ हाउस है। अगर ये बुद्धि है तो ये दशम से अष्टम भी है कि आपने अपनी गलत बुद्धि का प्रयोग करा, ज़्यादा चतुराई दिखाई, ज़्यादा जोश में आए, ज़्यादा क्रोध में आए और अपना कर लिया नुकसान। अगर पंचमेश पंचम में है और आपने सौम्यता से काम लिया, कोई छटपटाहट नहीं करी, तो ये ग्रह अचानक से धन योग भी देगा। नहीं तो आप शास्त्र पढ़िए, शास्त्र कहता है राहु पंचम में हो और उसका संबंध त्रिकोण स्थान से हो, ऐसा ग्रह अचानक से लॉटरी भी लगा सकता है। तो दोनों स्थितियों को मैंने यहाँ समझाया कि मंगल यहाँ बैठेंगे तो यहाँ से बैठ के लाभ स्थान पर दृष्टि तो जाएगी, यानी सुचारू रूप से काम करो, बढ़िया तरीके से काम करो, कोई छटपटाहट जल्दबाजी मत करो तो अच्छा है। नहीं तो राहु और मंगल की डिग्री भी 15 जुलाई से लेकर 31 जुलाई के बीच क्लैश करेगी, एक दूसरे के निकट आने की कोशिश करेगी। वो समय थोड़ा ज़्यादा चेतावनी भरा आपके लिए है, ऐसे में संयम रखें। शुक्र और बुध की युति, क्योंकि अभी तक मैंने तीन ग्रह बताए आपको, शनि स्वग्रही, बृहस्पति स्वग्रही, मंगल भी स्वग्रही। अब आई शुक्र बुध की युति जो राशि से छठे में बनती है, छठे का मालिक छठे में है, आपको प्रॉब्लम से सेव करता है। वो सौम्य ग्रह है तो लड़ाई झगड़े से नहीं, बातों से सुलझा के, विवेक से, तरीके से आपकी बात को ख़त्म कर देता है। कंपटीशन के लिए अच्छा है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए अच्छा है, शत्रुओं पर विजय पाने के लिए अच्छा है, रोग पर विजय पाने के लिए अच्छा कॉम्बिनेशन इस शुक्र का दिखाई देता है। बुध भी उस दौरान वहाँ रहेंगे। बुध थोड़ी चिंता बढ़ाएंगे आपकी, क्योंकि बुध राशि से सप्तम और दशम का मालिक है। कार्य क्षेत्र के लिए एफर्ट्स बढ़ रहा है, नौकरी से संबंधित कार्य हो, व्यापार से संबंधित कार्यों में एफर्ट्स बढ़ गया, ऐसे कह सकते हो। तीसरे घर के छठ सप्तम का मालिक होकर छठे में है, विवाह नहीं हो रहा, रिश्ते नहीं आ रहे, बात नहीं बन रही, कोई आता भी है तो आके चला जाता है। अब ये शुक्र और बुध की युति ज़्यादा समय तक यहाँ नहीं है। इसको मैं आपको बता देता हूँ कि आप देखिए, बुध 16 जुलाई और शुक्र 13 जुलाई, ये दोनों ग्रह यहाँ से उठ के मिथुन में पहुँच जाएंगे। अब बुध होगा स्वग्रही, शुक्र मित्र की राशि में होंगे, शुक्र बुध का इंटेलिजेंस योग बनेगा कि भैया विवाह का स्वामी और विवाह का कारक यहाँ है। ये समय ऐसा होगा कि जो जुलाई के महीने में आपका रिश्ता कराने में सक्षम है, यानी 13 जुलाई से लेकर 31 जुलाई आपको कोई शुभ समाचार मिलेगा कार्य क्षेत्र के लिए। नई नौकरी लग गई, नया साझेदार मिल गया, कोई नया पार्टनर मिल गया, कोई नया लाइफ पार्टनर मिल गया, यानी शादी की प्रॉब्लम सॉल्व करेगा, नौकरी की प्रॉब्लम सॉल्व करेगा, काम धंधे की प्रॉब्लम सॉल्व करेगा। ये शुक्र और बुध का संयोग, यानी ये कॉम्बिनेशंस आपके लिए बहुत बेहतर यहाँ रहेगा। सूर्य को भी अगर आप देखें तो 16 जुलाई तक सूर्य यही है, सूर्य की कोई प्रॉब्लम नहीं है। सूर्य की प्रॉब्लम कब आएगी? जब वो कर्क राशि में जाएगा। कि त्रिकोण का मालिक केंद्र में हो तो अच्छा माना जाता है, लेकिन जब वो अष्टम भाव में गोचर करेगा सूर्य, तो क्या है भाई, मेरे भाग्य का मालिक अपने से द्वादश और राशि से अष्टम में अगर गोचर कर रहा है तो मुझे अपने भाग्य को बनाने के लिए ज़्यादा संघर्ष करना पड़ रहा है। ये समय पिता के साथ संबंधों के लिए कठिनाई बताता है। ये समय भाग्य के अंदर अड़चने बताता है कि भाई मेरा भाग्य उतना फ्रेश नहीं चल रहा जितना चलना चाहिए, या मेरे एफर्ट्स तो अच्छे हैं लेकिन कहीं ना कहीं मुझे उसका लाभ नहीं मिल रहा। लेकिन उसके लिए एक बहुत सुंदर अच्छी बात जो मैं आपको बताऊं कि जब सूर्य यहाँ होंगे तो आपकी राशि का मालिक बृहस्पति उस पर पांचवी दृष्टि डाल रहा होगा। इसका मतलब है कि ये प्लेनेट आपको डूबने नहीं देगा, ये प्लेनेट आपको निकाल कर लाने की क्षमता देगा, ये आपकी प्रॉब्लम्स को, आपकी हर्डल्स को दूर करने की क्षमता देगा। कि अगर ग्रह गया अष्टम में तो कोई बात नहीं है, अष्टम में ग्रह गया तो उसको प्रॉब्लम तो है। बहुत बार क्लासिकल्स में कहा गया कि अष्टम में बैठे हुए सूर्य को अष्टम में बैठने का दोष नहीं लगता या अष्टमेश होने का दोष नहीं लगता, क्योंकि सूर्य और चंद्रमा एक प्रकाशवान ग्रह हैं। लेकिन दोष नहीं लगते का मतलब ये नहीं है कि वो दोष ही खत्म हो जाएगा, कुछ कमी उसमें आप मान सकते हो।
अन्यथा बृहस्पति की दृष्टि उसको दोष से बचाती है। तो आप चाहें तो अपने भाग्येश को प्रबल करने के लिए इस महीने आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ लगातार कर सकते हैं, अदरवाइज अन्य किसी चीज़ की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। आप देखिए, जहां एक तरफ बृहस्पति की दृष्टि आएगी अष्टम भाव पे, तो वहीं मंगल की त्रिकोणेश होके भी दृष्टि आएगी। यानी सूर्य को बल किससे मिल रहा है? राशि के मालिक से, बृहस्पति से, मंगल से। इसको कहते हैं अचानक से भाग्य उछल गया, क्योंकि अष्टम भाव सडन, धन का मालिक, राशि का मालिक, कारक बृहस्पति और मंगल जब अष्टम भाव पे दृष्टि डालें तो इसको कहते हैं अचानक से एक बड़ी उन्नति के स्रोत खुलेंगे। 16 जुलाई से 31 जुलाई आपके लिए जीवन में एक बड़ी प्रगति की तरफ इशारा करता है। ऐसी स्थिति में यदि आपको किसी भी ग्रह की दशा चल रही है, जैसे बृहस्पति की दशा हो, मंगल की दशा हो, शनि की दशा चल रही हो, तो ये ऐसा ग्रह आपको सडन राइज दे सकता है। तो यहाँ तो हम सिर्फ गोचर बता सकते हैं, क्योंकि सभी की कुंडली तो हमारे पास होती नहीं, लेकिन हाँ, राशि से भ्रमण कहाँ है ग्रहों का, वो हम यहाँ अवश्य बता सकते हैं। तो ये था मेरा आज का विषय, जिसमें मैंने आपको समझाने का प्रयास किया कि जुलाई के महीने में ग्रहों की स्थिति आपके लिए कितनी फेवर में जा सकती है। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।